Hi everyone, welcome back. तो यहाँ पर एक क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं फ्रॉम एनसीईआरटी और चैप्टर है Hydrocarbons. तो इसमें आपको पूछा गया है जब हेक्स वन इन पे एचबीआर का एडिशन होता है in absence of peroxide and in presence of peroxide, तो दोनों केसेस में क्या प्रोडक्ट्स बनने हैं और उनके आईयूपीएसी नेम क्या होंगे वो आपको रिपोर्ट करना है यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले हेक्स वन इन को हम लिख लेंगे एक्सपैंड करके। हेक्स मीन्स उसमें सिक्स कार्बन्स है और वन इन मतलब फर्स्ट पोजीशन पे डबल बॉन्ड लगाना है। तो हेक्सीन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा, C H two double bond C H, single bond C H two, single bond C H two, ये कितने हो गए वन टू थ्री फोर, ये हो गया फिफ्थ और ये हो गया सिक्स कार्बन, ठीक है। This is hex one ene. अब इसमें जब हम एडिशन करवाते हैं एच बी आर का इन एब्सेंस ऑफ परऑक्साइड तो क्या प्रोडक्ट मिलता है? तो देखो मैंने आपको क्या करवाया था, जब भी इस तरह के हाइड्रोजन हलाइड्स आ जाए उनका एडिशन अगर आप एल्कीन पे करवाते हो तो ध्यान रखना है कि परऑक्साइड प्रेजेंट है या एब्सेंट है। अगर कोई भी परऑक्साइड नहीं है, मतलब अगर परऑक्साइड प्रेजेंट नहीं है, एब्सेंट है, तो उस केस में जो एडिशन होगा वो markovnikov rule के अकॉर्डिंग होने वाला है, ठीक है। तो इस केस में जो एच बी आर का एडिशन होना है इस एल्कीन पे, तो वहां पर रूल लगता है markovnikov rule. तो ये हो जाएगा मार्कोनिकॉफ एडिशन, ठीक है। दो रूल्स मैंने करवाए थे, मार्कोनिकॉफ रूल्स और दूसरा anti markovnikov rule. जो markovnikov rule है वो क्या बताता है कि जो हाइड्रोजन है वो कहाँ जाएगा, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा जहां पर मोर हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ठीक है। शॉर्टकट में इस तरह से हमने लर्न किया था। देखो एडिशन कहाँ होनी है, अक्रॉस the double bond होनी है। अब इस डबल बॉन्ड में ही कहाँ पर हाइड्रोजन जाएगा, ठीक है, एक पार्ट पकड़ लेते हैं। ये हाइड्रोजन कहाँ लगेगा, जहां पर उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे लगेगा जहां पर मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो दोनों में से किसके पास मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, इस कार्बन के पास, ठीक है। तो हाइड्रोजन कहाँ ऐड होगा, इस कार्बन पे, और इसका जो काउंटर पार्ट है ब्रोमाइड वो कहाँ ऐड होने वाला है, इस वाले कार्बन पे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो प्रोडक्ट मिलता है, हाइड्रोजन यहाँ पर लगा दो, क्या मिल जाएगा, सी एच थ्री, ठीक है। तो आ जाता है सी एच थ्री, और जो ब्रोमाइड है वो लग जाता है इस कार्बन पे, इस तरह से ब्रोमीन। बाकी का जो भी लास्ट वाली चेन है वो एज सच रहनी है क्योंकि यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं किए हैं, ठीक है। अब इसका आप आईयूपीएसी नेम लिख सकते हैं बहुत ही आसानी से। नंबरिंग कहाँ से करेंगे, जहाँ से ये ब्रोमीन नियर हो, तो नंबरिंग यहाँ से होगी वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो देखो क्या है, सेकेंड पोजीशन पे क्या है, ब्रोमो है, तो ये हो जाएगा टू डैश ब्रोमो ब्रोमो, और ये क्या है, सिक्स कार्बन की चेन है, तो ये है हेक्सेन, ठीक है, हेक्सेन। एन क्यों लिखा है, बिकॉज इसमें क्या है, सिंगल बॉन्ड है, तो IUPAC name of the product कितना है, टू ब्रोमो हेक्सेन, ठीक है। और ये प्रोडक्ट कब हमें मिला है, जब परऑक्साइड प्रेजेंट नहीं है, और यहाँ पर कौन सा रूल लगा है, कौन सी एडिशन हुई है, मार्कोनिक ऑफ एडिशन हुई है, मतलब हाइड्रोजन कहाँ जाएगा, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे गया है जहाँ पर मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, ठीक है। वहीं दूसरी ओर अगर हम परऑक्साइड की बात करें, अगर परऑक्साइड पिक्चर में आ जाता है तो एडिशन किस तरह से होनी है, तो ये एडिशन क्या होगी, उल्टी होगी। देखो हम यहाँ पर हेक्सवानिन लिखते हैं फिर से, C H two double bond C H, single bond C H two, C H two, C H two, ये हो गए वन टू थ्री फोर फाइव, और ये हो गया आपका सिक्स कार्बन। हेक्स वन इन पे अगर एच बी आर का एडिशन हो रहा है और साथ में पर ऑक्साइड, पर ऑक्साइड अगर यहाँ पर दिया है आपको, तो पूरे का पूरा जो पिक्चर है वो चेंज हो जाती है। अब हाइड्रोजन जो है वो कहाँ जाता है, वो accordingly Marco anti Markovnikov of rule के अकॉर्डिंग ही इसका एडिशन होगा। तो यहाँ पर कौन सा एडिशन हो रहा है, एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन, ठीक है, शॉर्ट में लिखा है। इसके अकॉर्डिंग हाइड्रोजन जाता है जहां पर less number of hydrogen present होते हैं, ठीक है। तो hydrogen according to anti Markovnikov of rule कहाँ जाएगा, उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जहां पर लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। तो डबली बॉन्डेड कार्बन कौन से हैं, ये दोनों हैं। इन दोनों में से किस कार्बन के पास हाइड्रोजन का नंबर लेस है, ऑब्वियसली इसके पास है, तो ये जो हाइड्रोजन होगा वो कहाँ जाएगा, इस कार्बन के ऊपर लग जाएगा, और जो ब्रोमाइड है वो दूसरे कार्बन के ऊपर लग जाएगा, ठीक है। तो जो हमारे पास प्रोडक्ट मिलता है वो क्या है, यहाँ पर आ जाता है सी एच टू, जिसमें लग जाता है ब्रोमीन, ठीक है। ब्रोमीन इस तरह से यहाँ पर लग जाता है और साथ में डबल का हो जाता है सिंगल बॉन्ड क्योंकि एडिशन हो रही है, और ये हाइड्रोजन यहाँ पर लग जाता है तो यहाँ पर हो जाता है दो हाइड्रोजन। बाकी का जो चेन है वो एज सच रहता है। इस तरह से सिक्स कार्बन की चेन एज सच रहती है। अब यहाँ पर आईयूपीएसी नेम क्या हो जाएगा, यहाँ पर आईयूपीएसी नेम देखो फर्स्ट पोजीशन पे ही ब्रोमीन है, तो यहाँ पर हो जाता है वन ब्रोमो, वन ब्रोमो, और यहाँ पर कितने कार्बन की चेन है, सिक्स कार्बन की चेन है, तो one bromo and this is hexane, ठीक है। तो ये इसका आईयूपीएसी नेम है। कौन सा प्रोडक्ट है ये, एंटी मार्कोनिक ऑफ प्रोडक्ट है। तो देखो यहाँ पर दोनों रूल्स हमने लगाए। फर्स्ट में कैसी, किसके अकॉर्डिंग एडिशन हो रही है, मार्कोनिक ऑफ एडिशन हो रही है, जिसमें हाइड्रोजन उस डबली बॉन्डेड कार्बन के ऊपर जाता है जहां पर मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन उसको दिखाई देते हैं, जैसे ये हाइड्रोजन इस कार्बन के ऊपर लग गया, ठीक है।
वहीं दूसरी ओर अगर पर ऑक्साइड हो जाता है तो ये बिल्कुल चीज़ रिवर्स हो जाती है, हाइड्रोजन उस डबली बॉन्डेड कार्बन पे जाता है जिसमें लेस नंबर ऑफ, जिसके पास less number of hydrogens present है। तो ये कौन सा रूल है, एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो एंड मोर ओवर ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, अच्छे से इसे करना, ओके।